Hello जी, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel, another day another vlog in my life. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक मज़े में। तो जनाब कल की सारी थकन उतर चुकी है। कल मैंने आपको बताया था, वैसे तो कल रिलैक्सिंग डे था, कोई घर के ज़्यादा काम नहीं किए, कुकिंग ज़्यादा नहीं की, दावत खाई, रात को भी कुछ हल्का फुल्का खा के हम लोग सो गए थे। लेकिन वो एक पूरे दिन का ना, एक वो मैं कहती हूँ पूरा दिन नहीं बल्कि वीकेंड की एक अपनी ना एग्जर्शन होती है आपकी लाइफ में। आ, एक ज़माना था जब मुझे वीकेंड में अपने लिए रखती थी जो मेरे रिलैक्सिंग होते थे, यानी उस दिन मैं कोई काम नहीं करती थी। लेकिन अब बिल्कुल उल्टा हो चुके हैं। अब मैं वीक डेज में फिर होता है कि मैं थोड़ा रिलैक्सिंग वो कहते हैं ना टाइम अपने लिए निकाल लेती हूँ, या आ, कुछ दिन ऐसे आते हैं जिसमें मुझे बहुत ज़्यादा काम नहीं होते, लेकिन वीकेंड पे मैंने बहुत कुछ इकट्ठा किया हुआ होता है। तो कल का दिन आप लोगों ने देखा, बड़ा मज़े का दिन गुजारा। कल मैंने मसाज वगैरह लिया था, कल मैंने शॉवर भी लिया था और आज मैंने फिर शॉवर ले लिया। क्यों लिया है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। इस वीडियो के क्लिप के बाद आपके बाद आपको दिखाऊंगी कि मैं जब भी कहीं मेकअप करके जाती हूँ तो अपनी स्किन को मैं कैसे क्लीन करती हूँ। ये बड़ा ज़रूरी होता है जब भी आप मेकअप करें। आ, मैं झूठ नहीं बोलूँगी, बहुत दफ़ा तो ऐसा होता है अगर मैं बहुत देर से आती हूँ ना, बारह एक बजे, तो मैं बिल्कुल भी कुछ नहीं करती, बस जैसा मेरा फेस होता है मैं सो जाती हूँ। अगले दिन उठ के फिर मैं अपनी वो जो स्किन केयर की जो सारी रूटीन होती है वो करती हूँ। लेकिन ऐसा करना नहीं चाहिए, जिससे आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। मैंने सुना है कि आप ज़्यादा एज करना भी स्टार्ट कर देते हैं बहुत जल्दी अगर आप मेकअप अपने चेहरे पे छोड़ के सो जाएं तो। लेकिन कल मैं, चूंकि हम लोग जल्दी आ गए थे, कल मैंने आपको बताया था वो लंच एंड डिनर के इन बिटवीन का हमारा खाना था, हम जल्दी आ गए थे वापस। फिर मैंने व्लॉग बनाया, व्लॉग को एडिट किया, उसके बाद मैंने आ, उसको अपलोड किया। फिर उसके बाद हम लोगों ने, मैंने और उसके बाबा ने, हमारे पास थोड़ा सा फूड पड़ा था एक दिन पहले का, वही हमने निकाला, थोड़ा थोड़ा पिज़्ज़ा पड़ा था हमारे पास, वही हमने खाया। तो इस तरीके से कल की शाम गुजारी। फिर सोने से पहले मेरे पास टाइम था तो मैंने आराम से अपने चेहरे को कंप्लीटली क्लीन किया, वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। उस पर बात हम उस वक्त कर लेंगे जब मैं आपको दिखाऊंगी। तो मैंने कहा आपको दिखा देती हूँ कि आ, कल मैं फ्रेंड के घर गई थी तो आ, मैं व्लॉग नहीं बनाया, ना जाने का ना उधर का, बस मैं वो वो आपको मैं बता चुकी हूँ कि कंफर्ट जोन की बात है, कुछ लोगों का वो कंफर्ट जोन नहीं होता। तो उधर मैं क्या गई थी, उधर मैं लेके गई थी उसके घर में चॉकलेट्स। मैं अपने फ्रेंड के घर चॉकलेट्स लेके गई थी। नॉर्मली आप क्या करते हैं, स्वीट्स ले लेते हैं, केक ले लेते हैं, चॉकलेट्स ले लेते हैं। तो ये चॉकलेट्स आ गई हैं जिस सीजन में, ये वाली आपको याद है, आज जो मेरे व्लॉग देखते हैं उनको याद होगा कि एवरी ईयर जैसे ही अक्टूबर अक्टूबर नवंबर एंड दिसंबर आता है तो ये चॉकलेट्स आ जाती हैं। ये मिलती हैं, ऐसा नहीं है कि पूरा साल वैसे कभी भी नहीं मिलती, ये मिलती हैं लेकिन छोटे पैक्स में मिलती हैं और कभी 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 आपको बड़े पैक्स नजर आते हैं, लेकिन मुझे ज्यादा नहीं आते हैं। तो ये मैं कल गई थी सुपर स्टोर। तो सुपर स्टोर से मैंने अपने फ्रेंड के लिए भी टू बॉक्सेस ले लिए थे, टू बॉक्सेस मैंने ले लिए थे अपने लिए। और ये मुझे इतनी पसंद है, इतनी, यानी अगर आप मुझसे मेरी हाँ, चौ, मेरी चॉकलेट की चॉइस पूछेंगे ना तो मुझे सिर्फ ये वाली पसंद है, लिंट की चॉकलेट, और उसमें भी ये रेड वाली, मुझे इसमें और कोई कलर भी अच्छा नहीं लगता, मुझे सिर्फ रेड वाली अच्छी लगती है। और जो आप इसको खाएं और ये जो इसका टेस्ट है, जो इसका फ्लेवर है, ये मैं आपको डिस्क्राइब ही नहीं कर सकती। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ खोल के, इसमें से कोई खोला नहीं, किसी बच्चे ने भी नहीं खोला। हाल ये बात है, आप लोग समझते होंगे कि गुल चीज़ें लेके आती है तो झटपट में खाई जाती होंगी, उसी वक्त बच्चे खोल के देखें। ये कल के बॉक्सेस यहाँ टेबल के ऊपर पड़े हुए हैं, क्योंकि कल मैं गई थी बाहर, मॉर्निंग में गई थी, मैंने अपने फ्रेंड के लिए बाय किया था और फिर मैंने अपने लिए बाय किया और मैंने ला के यहाँ टेबल पे रख दिया और मैंने बच्चों को बोला अगर किसी ने लेनी है तो ले लो, लेकिन किसी ने भी नहीं खोली। जरा आप चेक कर ले, किसी बच्चे ने भी ये चॉकलेट खोल के खाई नहीं है। लेकिन मुझे ये चॉक ये वाहिद चॉकलेट है जो मैं खुद से खोल के ना खुद खाती हूँ, मुझे ये बड़ी अच्छी लगती है। तो ये देखें ऐसे इसकी पैकिंग होती है, ये बहुत बड़ा, ये तकरीबन 600 ग्राम्स का है और ऐसे ये नज़र आती है, ऐसे बॉल सा होता है ये वाला। हाँ यकीन करें मेरा दिल करता है मैं पूरा बॉक्स खा जाऊँ, लेकिन वो कहता है ना कंट्रोल करके खाना पड़ता है, बहुत ज़्यादा नहीं खा सकते। और अगर मैं आपको इसको बाइट करके दिखाऊं तो इसमें लिक्विड भी होती है चॉकलेट। एक सेकेंड, खा गई मैं। <laughs> मैंने आपको क्या दिखाया था, ये देखें पूरी चॉकलेट, क्योंकि सर्दी है ना तो वो सारी जमी हुई थी, तो वो सारी मेरे मुंह में ही चली गई है। चले फिर कभी खाऊंगी, लेकिन जो टेस्ट है ना, मेरा ख्याल है बेस्ट, दुनिया की बेस्ट चॉकलेट है ये वाली। आप लोग मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको कौन सी चॉकलेट अच्छी लगती है। अभी मैं खा लूँ फिर बात करती हूँ। चलें जी, चॉकलेट मैंने खा ली है, बड़ा ही मजा आया सीरियसली। एक चॉकलेट में आपको बताऊं कितनी कैलोरीज हैं, ओ my goodness, एक चॉकलेट के अंदर 80 कैलोरीज हैं। क्योंकि मैं ज्यादा बहुत ज्यादा ऐसे सच बताऊं तो मैं बहुत ज्यादा कैलोरीज को नहीं देखती हूँ, मुझे बस पोर्शंस पे होता है और थोड़ा कंट्रोल करके। यानी अब मैंने ये चॉकलेट खाई है ना, दिल तो कर रहा है कसम से कि मैं आधा बॉक्स में खा सकती हूँ अगर मैं केयर ना करूं कि मुझे खानी है कि नहीं, लेकिन एक चॉकलेट एक टाइम के लिए इनफ है, इससे ज्यादा नहीं खाऊंगी, लेकिन दिन में एक नहीं होती, दिन में एक दो दफा मैं और भी खा लूंगी। तो ये चॉकलेट मैंने खा ली, आपको मैंने फीडबैक देना था। ये ऑयल आपको याद है मैं लेके आई थी, ये नेल्स के लिए मैं लेके आई थी, नेल्स एंड क्यूटिकल ऑयल। मैंने आपको कुछ दिन पहले दिखाया था, मैंने इसको यूज करना स्टार्ट किया। मैं अब आपको अपने नेल्स दिखाऊं, आप ये मेरे नेल्स चेक करें। एक तो ना लाइट नहीं आती, मुझे नहीं समझ आती कि मैं कहाँ, यहाँ से देख, चले ये देख लें अपने नेल्स। ओ मेरे अल्लाह, आपको मैं क्या बताऊं, ये इसने एक्चुअली मैजिक कर दिया। मेरे नेल्स इतने खराब हो रहे थे और मैं ट्रस्ट मी, मैं कम कम ऐसा होता है, मैं कहती हूँ आपको जरूर हूँ कि मैं आपको इसका फीडबैक दूंगी, लेकिन फिर हमेशा मैं भूल जाती हूँ, क्योंकि ये होता है कभी कभी वो चीज़ यूज नहीं करती हूँ, कभी कभी करूँ तो मुझे पसंद नहीं आती, तो फिर मैं मैंने कभी उसको बॉदर ही नहीं किया।
आप देखें ऊपर से आपको नजर आ रहा होगा, थोड़ा सा मैंने यूज किया, तकरीबन तीन चार दिन से मैं यूज कर रही हूँ। कभी रात में तो डेली यूज कर रही हूँ, लेकिन ये होता है कि दिन में भी कभी अगर जिस तरह अभी मैंने हाई शॉवर लिया तो मैं थोड़ा सा लगा लेती हूँ ताकि मेरे हाथों पे थोड़ा उसका एक अच्छा सा इफेक्ट आ जाए। लेकिन ट्रस्ट मी कि एक बिगेस्ट डिफरेंस है मेरी नेल्स के गिर्द की जो स्किन है उसमें। मैं क्योंकि ये ये बात नहीं है कि मेरे नेल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं था और मुझे अच्छा लग रहा है, नहीं, मेरे नेल्स काफ़ी दिनों से मुझे प्रॉब्लम दे रहे थे। कभी इधर से हैंग नेल बन रहा है, कभी इधर से बन रहा है, और फिर वो जो दर्द हो रहा होता था, अल्लाह मैं आपको बता नहीं सकती, बड़ा ही मुश्किल। रिव्यूज वगैरह देखे थे और लोगों ने बड़ा कहा था कि ये मैजिकल जो है ऑयल है। मुझे याद है, मैंने कहा चलिए जाके देखते हैं अगर मिल जाए। इत्तफाक से मैं गई, आपको पता है एक दफ़ा नहीं मिले, दूसरी दफ़ा दूसरे स्टोर पे नहीं मिले, तीसरे स्टोर से मुझे मिल गया। मैंने इसको यूज़ किया और I think अब ये मेरा परमानेंट, वो कहते हैं ना, मेरी जो आ, मेरे आ, जो स्किन केयर की कह लें या हैंड्स की केयर की आप बात करें तो ये परमानेंटली मेरे उस केयर के अंदर अभी शामिल हो जाएगा। क्योंकि दो तीन दिन में अगर ये इतना अच्छा इफेक्ट दे रहा है, तीन चार दिन से एक भी मेरी स्किन जो है ना वो साइड से उतरी नहीं है, बल्कि वो इतनी वो इतनी सॉफ्ट हो चुकी है, इतनी अच्छी लग रही है, हाथ भी अच्छे लग रहे हैं और मेरे नेल्स भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। तो मैंने कहा ये आपको बता लूं, highly recommend nail and cuticle oil. तो ये अगर आप लोग खरीदना चाहते हैं तो जरूर खरीदें। अगर आपको वही प्रॉब्लम है जो मेरे नेल्स को प्रॉब्लम था, नेल्स बड़े खराब रफ हो रहे थे, क्यूटिकल बड़े खराब हो रहे थे, हैंग नेल्स बन रहे थे, तो उन चीजों के लिए तो ये मैंने आपको इसका फीडबैक देना था, जो कि मुझे था कि मैं आपसे जरूर शेयर करूं, क्योंकि ये बहुत अच्छा है। ये कोई मेरे पास ऐसा नहीं है कि ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो, कुछ भी नहीं है, मैंने खुद खरीदा आपके सामने जाके और ये मेरा ऑनेस्ट रिव्यू है इसके लिए। तो चलिए जनाब, अब मैं यूं करती हूँ, आपको दिखाती हूँ बाहर का व्यू। इधर अपने बैकयार्ड का मैं भी देख रही हूँ बाहर, और क्या बाहर धूप निकली हुई है आपको। इस यहाँ पे बैठ के ना videos भी इसलिए बनाती हूँ कि यहाँ पे जब धूप आती है ना मुझे, तो मुझे इतना अच्छा लगता है, इतना मजा आता है ना आपसे बात करने में। तो अक्सर मैं यहीं पे बैठ के बात करती हूँ क्योंकि मुझे जो आर्टिफिशियल लाइट्स हैं, लोग रिंग लाइट्स यूज करते हैं, लोग और तरह की लाइट्स यूज करते हैं, मैं बिल्कुल भी नहीं करती। मैं ऑलवेज ऑलवेज नेचुरल लाइट पे यूज करती हूँ। ये जो मेरी यहाँ पे रिंग लाइट पड़ी नहीं, मैं कहने लगी थी ये जो मेरी रिंग लाइट है वो नीचे बेसमेंट में है। जो मेरी रिंग लाइट है उसको मैं एज अ स्टैंड के तौर पे यूज करती हूँ कि उसका मैं ट्राईपॉड यूज करती हूँ। रिंग लाइट बहुत कम है होता है कि मैं उसको यूज करूँ। मुझे नेचुरल लाइट में अच्छा लगता है उसकी वीडियो बनाना, क्योंकि वो आप मुझे वो लगता है कि वो आपको ना ओरिजिनल दिखाता है जो आप होते हैं। तो चलिए मैं आपको बाहर का व्यू दिखाती हूँ, फिर मैं आपको लेके जाऊंगी और फिर मैं आपको रात का जो मैंने मेकअप रिमूव किया था वो भी दिखाती हूँ कि स्किन को क्लीन कैसे करते हैं। और ये मेरी आदत है कि जिस दिन मैं फुल मेकअप कर लूँ, लाइक मेकअप से मुराद मेकअप मेकअप कर लूँ, और अगर मैं उसको रिमूव करूँ, डजेंट मैटर कि मैंने उस दिन शॉवर लिया, मैं अगले दिन शॉवर जरूर लेती हूँ। मुझे लगता है मेरी स्किन को ना जरूरत है क्लीन करने की। तो कल भी शॉवर ले लिया था, आज भी सिर्फ इसलिए ले लिया क्योंकि मैंने कल मेकअप किया था तो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। मुझे लगता है जैसे स्किन पे ना अभी भी कुछ ना कुछ शायद हो, लाइक मुझे बस ये थोड़ा वहम हो जाता है। तो बस अभी शॉवर लेके निकली हूँ, बैठी हूँ, थोड़ा अभी कुकिंग शुकिंग की तैयारी करूंगी। आपको कल के व्लॉग में दिखाऊंगी कि मैंने क्या बनाया है और आपको लेके जाती हूँ, दिखाती हूँ पहले बाहर फॉल का जो है लुक और फिर आपको लेके जाती हूँ अपने मेकअप की क्लीनिंग या अपनी स्किन केयर की तरफ। सो लेट्स गो टुगेदर, मिलके चलते हैं, एंजॉय करते हैं मेरा आज का व्लॉग।
जी अब आपको लेके जाते हैं बाहर और इसको करते हैं अनलॉक। मैं आपको दिखाती हूँ बाहर का व्यू। ये लॉक भी ओपन करते हैं और चलते हैं बाहर। ये देखें, एक बार ना हल्की हल्की ठंड भी हो रही है, बहुत ज़्यादा ठंड तो नहीं है लेकिन थोड़ी सर्दी हो रही है। ये देखें ज़रा चेक कर लें, ट्रीज़ देखें बेचारे गंजे हो गए हैं। ये देखें, आवाज़ आ रही है आपको? हवा है ना हल्की हल्की, सुने। और इतना वो अजीब सी फीलिंग आती है ना, क्योंकि समर में ऐसे हरे भरे दरख्त और इतनी खूबसूरत घास और इतना प्यारा व्यू, सारा टाइम बाहर बैठते हैं, एंजॉय करते हैं। जैसे ही विंटर आने वाला होता है तो एक अजीब उदासी सी हो जाती है हाँ, आबो हवा में, माहौल में। लेकिन बस अल्लाह ताला के वो कहते हैं ना फ़ैसले हैं, टाइम के साथ चीज़ें चेंज होती हैं। इंशाअल्लाह ताला फिर टाइम चेंज होगा और फिर से ये सारी चीज़ें वैसे ही हरी भरी हो जाएंगी। तो देखें ये लीव्स वगैरह, मेरे साथ वाला जो हमारे वो, वो पीछे वाला नेबर है ना, ये वाला, उसके ट्रीज़ के जो लीव्स थे ना वो उतरे हैं, तो उन्होंने कल काफ़ी इसको क्लीन किया है, लेकिन हम लोग क्लीन नहीं करते हैं। मुझे लगता है बहुत एक्स्ट्रा काम है। ठीक है, अगले साल जब इंशाअल्लाह ताला स्नो मेल्ट हो जाएगी ना, तो जब ये सारे लीव्स यहीं पे नीचे पड़े होंगे स्नो के नीचे, तो हम इसको फिर आ, वो करते हैं ना, जब हम मूव करते हैं, फर्स्ट मूव करते हैं, तो उसमें वो सारे के सारे कलेक्ट हो जाते हैं। तो इतनी एफर्ट मुझसे नहीं डाली जाती। नवीद कहते हैं कर दें, मैं कहा नहीं रहने दें, छोड़ दो, इन्हों छੱਡ ही दो। <laughs> ये देखें, जैसे आपको दिखाती हूँ नेबर्स, इनके ट्रीज़ नहीं है, इनके यहाँ जो लीव्स जाते हैं ना वो हमारे ट्रीज़ के जाते हैं बेचारों के, इनके घर में भी ना मेस हो जाता है हमारे वजह से। और ये हाँ, इतनी खामोशी है इस वक्त हवा में, सच माहौल इतना खामोश खामोश लग रहा है ना, जैसे सिर्फ दुनिया में मैं ही चल फिर रही हूँ, बाकी सारे के सारे कहीं गुम हुए हूँ मैं। चेक कर लें आप, माहौल भी चेक कर लें, चीज़ें भी देख लें आप। चलें जी, अब मैं आपको लेके जाती हूँ और दिखाती हूँ मेरी स्किन केयर का सारा का सारा हिसाब किताब।
जी तो देख लें मेरा फेस ये है जी, रात का टाइम तकरीबन साढ़े ग्यारह बजे का टाइम हो चुका था और ये है जी मैंने सुबह मेकअप किया था तकरीबन ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के करीब। और मेकअप कैसा दिख रहा है आप देख लें, मेरी लैशेज़ ज़रा चेक करें, इतनी बेहतरीन। वो एक नया मैस्कारा मैंने लिया था ना, वो बहुत अच्छा है। तो मेकअप रिमूव मैं कैसे करती हूँ नॉर्मली नॉर्मली तो मैं वैसे आपको सच बताऊँ, अगर मैं इतना ज़्यादा मेकअप आई के ऊपर करती नहीं हूँ, तो मैं क्या करती हूँ, कोई भी सिंपल सा मॉइस्चराइज़र लेके लगाती हूँ और उसके बाद मैं मेकअप रिमूव कर लेती हूँ। लेकिन जब भी मेरे पास आई मेकअप होता है तो मैं ये मैजिकल चीज़ यूज़ करती हूँ। आप ज़रा मैजिक चेक कीजिएगा। तो बस आपने इसको कॉटन पे अच्छे से लगाना है और उसको आँख के ऊपर रखें पाँच से सात सेकंड्स के लिए, और आप आपने उसको हल्के से जैसे कहते हैं ना कि थोड़ा सा उसको
ऐसे उतार देना है। और ये देखें मैंने इस पर आपके सामने किया है, मैंने कुछ भी इसमें कट नहीं किया, ये आपके सामने मैंने आँख का मेकअप उतारा है। आँख के ऊपर बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें तो नहीं थी, लेकिन जो ये मेरा मैस्कारा है ना जो मैं नया लेके आई थी, इसने बहुत तंग किया हुआ है। ये इतना ज़्यादा वो आ, उसके वो लेफ़्ट ओवर्स होते हैं या उसका आफ्टर इफ़ेक्ट इतना बुरा है ना, मैं आपको बता नहीं सकती। इसलिए तो मैं अगले दिन शॉवर ज़रूर लेती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि अभी भी मेरी लैशेज़ पे कुछ ना कुछ लगा हुआ है। मैं आपको हाफ फेस के ऊपर से मेकअप ऑफ करके दिखाऊंगी ताकि आपको पता चले कि मैं जब भी मेकअप भी करती हूँ ना तो वो मेरा, वो कहते हैं ना माई सेल्फ, मुझे महसूस हो रहा होता है। ऐसा नहीं होता कि वो एक होता है ना कि पावर ऑफ मैच जो होती है मेकअप का जो एक मैजिक होता है वो मैं नहीं करती। मुझे इतना बड़ा वो चेंज अपने अंदर नहीं लेके आना होता। बस आप थोड़ी सी अपनी जो अल्लाह ताला ने आपको जो शक्ल सूरत दी है उसको बस आप अच्छे से इन्हेंस कर लेते हैं तो बस वो अच्छा लगता है। अभी हाफ फेस से आपको उतार के दिखाऊंगी और हाफ फेस पे जो मेकअप वो लेफ़्ट ओवर है सुबह से किया हुआ है, तो आपको पता है कुछ चीज़ें तो वो खाना खाने से और इतनी देर के बाद वैसे ही उतर जाती हैं। और आज मैंने कोई इसके ऊपर सेटिंग स्प्रे वगैरह भी नहीं किया था क्योंकि मैंने बेस नहीं लगाई हुई थी। बेस लगाएं तो फिर मैं सेटिंग स्प्रे वगैरह ज़रूर लगाती हूँ क्योंकि बेस को सेट करने के लिए सेटिंग स्प्रे की ज़रूरत पड़ती है। आज चूँकि मैंने लगाया नहीं हुआ था तो आप देखिएगा आराम से ये देख लेंगे, मस्कारा नहीं ख़त्म हो रहा, कसम से ये इतना ज़्यादा होता है। हालांकि मैंने दो दफ़ा दो डबल कोट ही लगाया था, लेकिन उसका वो ये वाटर प्रूफ नहीं है। एक्चुअली वैसे भी मेरे पास बहुत सारे हैं जो वाटर प्रूफ नहीं है, लेकिन उनका इतना बुरा इफेक्ट नहीं होता बाद में। ये देखें अब ये है जी मेरा क्लीन फेस, बिल्कुल सादा मेकअप रिमूव कर दिया। मैं आपको दिखाती हूँ, अभी हाथ रख के दिखाती हूँ। और ये देखें इधर मैंने आई मेकअप किया, लाइट सा मेकअप करती हूँ क्योंकि पार्टी मेकअप था, डिनर या लंच का मेकअप था, ऐसा नहीं था कि कोई मैं किसी शादी में जा रही हूँ, कोई इतनी बड़े कोई बहुत बड़ा मौका है। अब सेम उसी तरीके से मैं इस साइड पे भी उतारूंगी। मैंने अच्छे से इसको कर लिया सोक, आई के ऊपर रखेंगे पाँच से दस सेकंड के लिए और बस उसके बाद आपने इसको हल्का सा ड्रैग करते हुए इसको उतार लेना। तो ये देखें, ये ज़रा चेक कर लें, ये चेक करें, गया मेकअप। इतनी अच्छी ये चीज़ है, मैंने ज़िंदगी में बहुत सालों तक तो कभी ये मेकअप रिमूवर्स यूज़ ही नहीं किए थे। बस कोई भी कोकोनट ऑयल या इस तरह का कोई भी ऑयल मैं अपने वॉशरूम में रखती थी और मैं उसी से मेकअप रिमूव करती थी। लेकिन जब से मैंने ये लिया है आई मेकअप स्पेशली जिस दिन मैं करती हूँ तो मैं इसको ज़रूर यूज़ करती हूँ। बस अब इसको हम क्लीन करते हैं, अच्छे से क्लीन हो जाएगा। उसके बाद मैं आप आपको दिखाऊंगी चेहरा धोने के बाद। और मुझे पता है कि जब मैंने अपने चेहरे को वॉश करना ना, फिर ये मस्कारा फैलेगा और फिर आपको ऐसा लगेगा जैसे आपके इतने ज़्यादा डार्क सर्कल्स हो गए हैं। तो चलें जनाब ये ले, अब मैं वॉश करके अच्छे से क्लिनजर के साथ मैंने अपने फेस को वॉश किया। उसके बाद मैंने अपनी आंखों को कॉटन पैड सादे के साथ साफ़ कर लिया, लेकिन अभी भी मुझे लग रहा है जैसे थोड़ा थोड़ा वो डार्क सर्कल्स नज़र आ रहे हैं। जो भी जो आपकी नाइट क्रीम है, मॉइस्चराइजिंग क्रीम है, वो आप लेंगे अपने चेहरे पे अच्छे से उसका मसाज करेंगे। आ, ये मसाज भी बड़ा ज़रूरी होता है, अपवर्ड्स करना होता है, अपनी नेक को नहीं भूलना, नेक पे भी लगाना है, पूरे चेहरे पे थोड़ा टाइम लगता है आपको, दो तीन मिनट देने पड़ते हैं आपको अपने फेस को, लेकिन ये करना ज़रूरी है। बस इसको मैं करूँगी अपने चेहरे पे लगाऊंगी और उसके बाद मेरा ये जो स्किन केयर आज की वो डन हो जाएगी। कोई आज बाकी काम करने का मूड नहीं कर रहा, मैं इतनी थकी हुई हूँ सारे दिन की, सच्ची मुझे बड़ी नींद आ रही थी, लेकिन मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ। तो ये है जी मेरा आज का रूटीन और इस तरीके से मैं करती हूँ अपने चेहरे को क्लीन। आप देख सकते हैं कैसा लुक नज़र आ रहा है आपको।
अब मैं ले लूँगी आपसे इजाज़त, मिलूँगी कल आपके साथ सेम टाइम पे सेम चैनल पे एक और नए व्लॉग के साथ। तब तक रखिएगा आप अपना ख्याल, मुझे रखिएगा आप अपनी दुआओं में याद। टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।